नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है Mrunal पटेल और आज हम देखेंगे 27 नवंबर फ्राइडे के इंडियन एक्सप्रेस में मुझे एग्ज़ाम के लिए काम की चीज़ें कौन सी लगी। फ्रंट पेज पे प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि हमने One Nation One Election को एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है। असल में ये नया मुद्दा नहीं है, वो काफ़ी साल से कह रहे हैं कि भारत में लोकसभा के चुनाव अलग, विधानसभा के राज्य की विधानसभा के चुनाव अलग, पंचायत के चुनाव अलग, तो पूरा साल किसी न किसी राज्य में कोई ना कोई चुनाव चलते रहता है। इसके कारण से एक तो इलेक्शन प्रोसेस में बहुत ज़्यादा खर्च आता है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के सब ऑफिसर्स, ये CAPF और दूसरे सुरक्षा एजेंसी, उनकी ड्यूटी लगी रहती है। और फिर क्योंकि जब भी चुनाव होते हैं तो election commission model code of conduct लागू करता है कि इतने टाइम तक सरकार नई योजनाएँ लॉन्च नहीं कर पाएगी, वरना ऑपोजिशन पार्टी को चुनाव में इलेक्शन के अंदर इक्वल ग्राउंड नहीं मिलेगी। तो ये सब के चलते सरकार भी सब विकास के काम नहीं कर पाती कि इधर चुनाव आचार संहिता लागू है वगैरह, और मिनिस्टर का भी पूरा ध्यान काम करने की जगह पर इधर उधर चुनाव प्रचार में लगा रहता है। तो क्यों ना हम ऐसा करें कि कम से कम लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ हो जाए एक ही बार में, और पाँच साल तक फिर कोई चुनाव नहीं, ताकि सही से काम चले। ऐसा करेंगे उसके क्या फ़ायदे नुकसान होंगे, ये नया मुद्दा नहीं, बहुत टाइम से चल रहा है। आज अब क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने फिर से बोला, तो आप गिन के रखिए कि अगले दो तीन हफ्ते तक इंडियन एक्सप्रेस, the Hindu वाले इसी की कॉलम लिखते रहेंगे। आपने उसमें से कुछ भी तैयार नहीं करना है। उसका कारण, महीने के अंत में ये जब भी Current Affairs PDF वाला निकालेगा, ये VisionIAS, IAS parliament वगैरह, उसमें उसने वो सब कवर करके ही देगा वो। तो हमने तैयार करने होंगे कि ये प्रपोजल के फेवर में चार मुद्दे, अगेंस्ट में चार मुद्दे, इंट्रोडक्शन, कंक्लूजन, काम हो गया। टू फिफ्टी वर्ड से बड़ी तो चीज़ है नहीं। So do not waste time like this. ये अभी आपने नहीं, ये पूरा महीने के अंत में जब आए तो एक बार देख लेना। और ऐसी सब चीज़ों की एक एक घंटे के वीडियो देखने को बैठूँ नहीं भाई, ये तो पंद्रह मिनट पढ़ के ख़त्म करने वाले टॉपिक है। तो मैंने आज ये कह दिया One Nation One Election अंत में करना है, तो अभी जितनी बार कॉलम आएंगे मैं यही बोलूँगा। नेक्स्ट, फ्रंट पेज पे वैक्सीन की trial not important, ball by ball commentary. फिर सर, केंद्र सरकार ने वो एपीएमसी रिफॉर्म के कानून बनाए थे, उसके सामने किसान सब विरोध कर रहे हैं और दिल्ली चलो का अभियान करने वाले हैं, राजस्थान वगैरह, ये not important. अपने फॉरेन सेक्रेटरी नेपाल की विजिट में जा रहे हैं, not important. उसमें से फाइनली कोई अग्रीमेंट निकल के निकल के आया तब देखना चाहिए, अदरवाइज नो। फिर वही प्रपोजल आरबीआई का कि बड़े कॉर्पोरेट कंपनियां और NBFC को बैंक का लाइसेंस देते हैं, उसके फ़ायदे नुकसान के बारे में कुछ हेडलाइन not important. Page two पर अनुसंधान में जारी है, कुछ काम का नहीं। पेज थ्री के अंदर स्टेट स्पेसिफिक न्यूज कुछ काम का नहीं। पेज फोर, पेज फोर पे भी कुछ स्टेट स्पेसिफिक में आज काम का नहीं दिखा। पेज फाइव पर सरकारी एडवर्टाइजमेंट, पेज सिक्स पर ये राशि भविष्य काम का नहीं, पेज सेवन पर सरकारी विज्ञापन काम के नहीं, पेज एट, पेज एट के अंदर <clears throat> ये जो अर्जेंटीना के फुटबॉलर डिएगो मैराडोना का देहांत हुआ उसके बारे में एक बहुत बड़ी कॉलम आई है, बहुत बड़ी वाली कॉलम हमको नहीं पढ़नी, लेकिन पेज एट के अंदर ही बॉटम लेफ्ट कॉर्नर पर एक है बॉल लूजिज फुट, और उसमें मैराडोना के बारे में छोटी सी कॉलम है। ये छोटी वाली कॉलम पढ़नी है इसलिए कि CSAT पेपर टू में ऐसी कभी-कभी स्पोर्ट्स वाली कॉलम डाल देते हैं, तो पढ़ने की आदत हो तो फिर वहाँ पर जल्दी से ख़त्म कर सको, वरना लोग उसको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जल्दी ख़त्म नहीं कर पाते। इसके अलावा पेज एट पर दूसरे जो कॉलम है, वाइस प्रेसिडेंट ने कल बोला था कि जुडिशल ओवररीच, न्यायिक अतिप्रसार की सुप्रीम कोर्ट और ये सब पटाखों पर बैन वगैरह लगाते हैं, वो असल में उन्होंने इतना आगे नहीं करना चाहिए। उस पर आज काउंटर में आर्ग्यूमेंट लिखे गए हैं, लेकिन मुद्दे इतने जोरदार नहीं कि हम पढ़ के कुछ मजा आए। फिर बीजेपी हैदराबाद चुनाव के अंदर कुछ हिंदू मुस्लिम काम का नहीं। पेज एट पर जो तीसरी काम की कॉलम है, एक आईएएस ऑफिसर मीता रवि लोचन, राजीव लोचन, उन्होंने लिखा है लेसन्स फ्रॉम द कंपनी, ये वाली पढ़नी चाहिए। कॉलम में बात यह है कि ईस्ट इंडिया कंपनी जब भारत में शुरू शुरू में आई तो उसको ये सब कोको लीव्स, बीटल नट्स ये सब एक्सपोर्ट करके हार्डली दो तीन लाख रुपए कमाते थे, जबकि उनको भारत के अंदर बॉम्बे में अपना जो भी सेट सेटलमेंट बनाया होगा उसको चलाने के लिए लाखों रुपए की ज़रूरत थी। तो वो भी सालाना एक दो जहाज़ लूट लेते थे, पायरेसी, सी पायरेसी करते थे। तो ऐसा नहीं कि वो सब बहुत दूध के दूल्हे लोग थे। और आज की तारीख में फिर भी भारत के लोग ये समझते हैं कि अमेरिका और इंग्लैंड से हमने डिग्री ले ली तो हम बहुत बड़े हो गए और वही सब उनके पास ज्ञान है और हम, तो ये जो अपनी इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स, गुलाम मानसिकता, इससे हमने निकलने की ज़रूरत है। सिराजुद्दौला उसको जब प्लासी में हराया गया, क्यों? क्योंकि जगत सेठ और माणिक चंद टाइप के लोग वो अपने ही गद्दारी करके गए। खैर ये सब पुरानों चीज़ों से अभी हमने सबक क्या लेना है? सबक ये लेना है कि उस ज़माने में ईस्ट इंडिया कंपनी ने मोनोपोली कर ली थी, ट्रेड पे उनकी मोनोपोली थी, जिसके चलते उन्होंने हमें गुलाम कर दिया। आज की तारीख में ये मल्टीनेशनल कंपनी जैसे फेसबुक, गूगल, उनकी डेटा पर मोनोपोली हो रही है, हमारा सारा डेटा उनके पास है। और कोरोना के चलते वर्क फ्रॉम होम के चक्कर में ये जूम ऐप और गूगल मीट और हम धीरे धीरे करके उन्हीं कंपनियों के फिर से ऐसे गुलाम बन रहे हैं कि भविष्य में ऐसा ना हो जाए कि भारत वापस से वेस्टर्न वर्ल्ड की डिजिटल कॉलोनी बन जाए। तो आप इस पर विचार करिए कि आपको लगता है कि ये इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी और डेटा मोनोपोली के चलते भारत और एशिया फिर से ऐसी वेस्टर्न कंपनियों का, ये जो नई प्रकार की ईस्ट इंडिया कंपनी है, उनका डिजिटल गुलाम बन जाएगा। Think about it. ये निबंध में impact of globalisation for mains paper one, हर जगह पर थोड़े थोड़े लिखने वाले मुद्दे हैं। पेज नाइन, पेज नाइन पर एक बहुत बड़ी कॉलम इसी बारे में कि लार्ज कॉरपोरेट्स और NBFC कंपनियों को बैंक का लाइसेंस देने से क्या फ़ायदे नुकसान होंगे। मैंने आपको वो शुरू में ही बता दिए चार मुद्दे वो। तो इधर अभी अरविंद सुब्रमण्यन और दूसरे तीन कुल मिलाकर कॉलम इसने एक साथ बड़ी कॉलम बनाकर लिखी है, not important for the scope of exam. इसके बारे में Economic Survey नेक्स्ट ईयर अपना रुख जो भी स्पष्ट करे कि देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, हमने उतना याद करना है, तो छोड़ो इसको। फिर जेएनयू यूनिवर्सिटी में विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद का नया स्टैचू लगाया जा रहा है, तो इसके बारे में कुछ कि ये उसके क्या अच्छी बुरी चीज़ें हैं और ऐसा टैंक और विवेकानंद का स्टैचू लगाने से क्या होगा वगैरह टाइप की जेएनयू टाइप की ये सब में कुछ हमारा काम का नहीं, mains में लिखने लायक मुद्दे नहीं। फिर कॉलम है अहमद पटेल जो कांग्रेस के लीडर थे, उनका देहांत हुआ तो उनकी ऑबिचुअरी और श्रद्धांजलि, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से फ़ायदेमंद नहीं। पेज टेन वापस से state specific news, case study के लिए एक मुद्दा यहाँ से दिखता है। ये न्यूज़ कुछ ऐसी हुई कि एक महिला ने अपने दो साल के बच्चे को तमिलनाडु के ऐसा निसंतान जो कपल था उनको करीब दो लाख रुपए में बेच दिया। अब ऐसा भी नहीं कि वो महिला को अचानक से बहुत गरीब थी और पैसों की ज़रूरत थी इसलिए बेचा, उसने इसलिए बेचा क्योंकि उसके पुराने पति का ये लड़का था जो उसके बॉयफ्रेंड को पसंद नहीं था और उसको शादी करनी थी, इसलिए उसने अपने लड़के को बेच दिया। पुलिस ने महिला को अरेस्ट किया है और वो तमिलनाडु कपल से उन्होंने बच्चा बेटा जो था उसको भी वापस ले लिया है। So now the case study is, अगर आप ये डिस्ट्रिक्ट चाइल्ड डेवलपमेंट ऑफिसर हैं तो इस केस में आप बच्चे के साथ क्या करेंगे? ऑप्शन ए, बेटे को आप अनाथालय में भेज दो, या ऑप्शन बी, वापस उस बेटे को तमिलनाडु वाले कपल को भी दे दो, या ऑप्शन थ्री, किसी और कपल को दे दो। इन सभी के फ़ायदे नुकसान क्या है? क्योंकि माँ के पास वापस भेज नहीं सकते, उसको दिलचस्पी दिखती नहीं, इसलिए तो बेच दिया उसको। So what will you do? और हर एक के क्या आपको आयाम दिखते हैं, स्टेक होल्डर पर्सपेक्टिव, और ये क्या तमिलनाडु कपल ने पैसा लेकर खरीदा, वो गलत खरीदा, उनके पास बच्चा नहीं है, और so think about all those things. Ethics paper four के लिए that was page ten, Ahmedabad edition. Page eleven, page eleven के अंदर कुछ खास चीज़ें नहीं। अपने national security adviser Ajit Doval Sri Lanka की विजिट पे जाएंगे, अपने फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर सेशल्स की विजिट में, और अपने फॉरेन सेक्रेटरी नेपाल जा रहे हैं। और मतलब कि पूरे इंडियन ओशन रीजन में हम लोग और सब बेहतर करने वाले। ये सब बॉल बाय बॉल काम का नहीं, जब पूरे कोई जोरदार उसमें से एग्रीमेंट निकल के आए तब तैयार करना चाहिए। अदर देन that page eleven पर नहीं और कुछ खास काम का नहीं। पेज ट्वेल्व, पेज ट्वेल्व पर एक काफ़ी दिलचस्प समाचार, central pollution control board C P C B, उन्होंने पिछले 2000 साल से लेके 2019 का स्टडी किया है, मतलब लगभग 20 साल का स्टडी, और पाया कि इंडो गैंजेटिक प्लेन, ये अपना गंगा वाला जो मैदानी प्रदेश, वो न सिर्फ भारत में लेकिन पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा पॉल्यू-, एयर पॉल्यूशन वाला रीजन है। और उसके सब कारण वगैरह गिनवाए हैं, आप आराम से पढ़िए।
फिर बॉल बाय बॉल कमेंट्री में Cox & Kings, जो कि एक travel NBFC कंपनी है, वो prevention of money laundering act के अंदर वो कुछ धांधली कर रही थी, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट स्टडी कर रहा है। ऐसी बॉल बाय बॉल काम की नहीं, लेकिन ये भी हमको दिखाता है कि क्यों हमने बड़ी NBFC कंपनियों को बैंक का लाइसेंस नहीं देना चाहिए, क्योंकि वो तो पहले से money laundering और ऐसे कांड कर रहे हैं। उसके बाद सब state specific news not so important. Cyclone Nivar मैंने आपको बताया, एक साथ डिजास्टर मैनेजमेंट तैयार करो। फिर हम सीधा जंप करें पेज 13 पर। वैक्सीन ट्रायल की एक्सप्लेन सीरीज़ काम की नहीं, लंग इंजरी की एक्सप्लेन सीरीज़ काम की नहीं। तीसरी एक्सप्लेन सीरीज़ जो है प्रेसिडेंट्स पावर टू pardon, राष्ट्रपति जो माफ़ी दे सकते हैं गुनहगारों को, तो अमेरिका के प्रेसिडेंट के क्या पावर, भारत के प्रेसिडेंट के क्या पावर, ये आप पढ़िए, ये Polity में काम की चीज़ है। फिर पेज 13 पर टर्म, टर्म इंश्योरेंस पॉलिसी कौन सी खरीदनी चाहिए, इस टाइप की जो इन्वेस्टमेंट एडवाइजमेंट टाइप की चीज़ें होती है अपने लिए काम की नहीं। थियरी पता होना चाहिए टर्म लाइफ इंश्योरेंस क्या होता है, होल लाइफ इंश्योरेंस, वो तो एक बार में ख़त्म करो। पेज 14 पर हम चले इंटरनेशनल रिलेशन, उसमें वो बाइडेन ट्रंप का बोल बच्चन जारी है, काम का नहीं। सिर्फ एक एमसीक्यू के लिए काम की चीज़, न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड ने प्रस्ताव रखा है कि हम क्लाइमेट इमरजेंसी डिक्लेयर करेंगे, जैसे नेशनल इमरजेंसी होती है उसी तरह क्लाइमेट इमरजेंसी डिक्लेयर करेंगे ताकि ग्लोबल वार्मिंग से लड़ रहे, लड़ सके। और न्यूजीलैंड ऐसा पहला देश नहीं है, इनके पहले भी कनाडा, फ्रांस, ब्रिटेन ऐसा कर चुके हैं। तो एमसीक्यू के लिए ये याद रखिए। फिर हम चले पेज 15 पर। पेज 15 के अंदर आप जानते हैं कि NPCI, national payment corporation of India नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन है, नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी है, जिसमें एसबीआई और दूसरे अलग-अलग 10 बैंकों ने शेयर होल्डिंग से इसको बनाया था। और ये जो NPCI उसका काम है यूपीआई, भीम और ऐसी अलग-अलग टेक्नोलॉजी सॉल्यूशन डेवलप करना। उन्होंने पेटीएम, फ़ोनपे, अमेज़ॉन पे, ये सब क्या है, सब पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर, पेटीएम तो अभी पेमेंट बैंक का लाइसेंस है, इन सब लोगों को उन्होंने करीब 82 करोड़ के शेयर्स बेचकर उनको भी करीब 4% की शेयर होल्डिंग दी है। और इससे NPCI को फ़ायदा क्या है, ये सब जो पूंजी उनको मिली है उससे वो नए टेक्नोलॉजी सॉल्यूशन बनाएंगे। और पेटीएम, फ़ोनपे, अमेज़ॉन पे उनको क्या फ़ायदा हो सकता है उनको ये, क्योंकि अब शेयर होल्डर बन गए, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में कोई पोजीशन मिले तो वो भी policy decision of the NPCI के नए क्या प्रोडक्ट डेवलप करने चाहिए वगैरह वो सोचेंगे। खैर, तो ये उनके फ़ायदे नुकसान है, हमारे लिए कोई बहुत ज़ोरदार इसमें से mains का प्रश्न नहीं बनता है। बहुत खींच के शायद एमसीक्यू में कि Paytm is also a share holder in NPCI, तो ये स्टेटमेंट is correct. International trade के अंदर एक थियरी का मुद्दा है बैलेंस ऑफ पेमेंट, और उसमें एक चीज़ होती है Capital account convertibility, यानी भारत से आप जितना रूपी को डॉलर में कन्वर्ट कर सको, डॉलर को रूपी में कन्वर्ट कर सको फॉर Capital account transaction, मतलब लोन में पैसा लेकर आए, बोरोइंग में पैसा लेकर आए, ये सब, तो उस पर कुछ रिस्ट्रिक्शन होते हैं।
और उसको अगर पूरा रिस्ट्रिक्शन फ्री कर दिया जाए उसे कहा जाता है Capital account कन्वर्टेबिलिटी। तो उस पर शक्तिकांता दास की हाँ हम इसमें रिफॉर्म लेंगे वगैरह, लेकिन ये बॉल बाय बॉल कॉमेडी कुछ काम की नहीं, थियरी हमको एक पैराग्राफ की पता होनी चाहिए, फिर कुछ काम का नहीं। Then other not important news के अंदर वो लक्ष्मी विलास बैंक और डीबीएस का मर्जर की कोई चीज़ें काम की नहीं, अमेजॉन फ्यूचर और रिलायंस वाला जो केस है कुछ काम का नहीं। Petroleum and natural gas regulatory board यानी पी एन जी आर बी, जिसका काम है ये जो गैस और पेट्रोल बेचा जाता है उसके कुछ नियम बनाने की उनको, वो रेगुलेटर एक टाइप का स्टैट्यूटरी रेगुलेटर, तो उन्होंने unified gas pipeline tariff structure, मतलब पाइप की मदद से जो गैस पहुंचाया जाता है उस पर कितना प्राइस होना चाहिए, उसके कुछ नियम थे कि इतने किलोमीटर तक अगर पाइप चल रही है तो इतना प्राइस, उसके आगे चले तो इतना प्राइस, तो उसमें उन्होंने कुछ सुधार किए हैं ताकि सस्ते में गैस भारत के कोने-कोने तक पहुंच सके। ना what exactly is the formula is not important, वो पूरी पूरी इस पर भी इवन Current Affairs पीडीएफ बनाने वाले भी इस पर पूरा एक एक पेज का डिटेल एनालिसिस लिखते हैं, भाई वो कुछ काम का नहीं, don't waste time like that. बहुत खींच के कि हाँ उन्होंने कुछ नियम बनाए ताकि किफ़ायती दामों पर अफोर्डेबल प्राइस पर गैस सबको मिल सके। पेज 16 स्पोर्ट्स, उसमें ये डिएगो मैराडोना का देहांत हुआ तो उसकी सब श्रद्धांजलि टाइप की चीज़ें हैं, काम की नहीं। तो यहाँ पर हमारा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन्थ नवंबर का इंडियन एक्सप्रेस ख़त्म होता है।